दोस्तों, क्या आपको पता है कि मनुष्य की पाचन शक्ति ऐसी है कि वो कच्चा गेहूं चबाकर ज़िंदगी गुजार ले, लेकिन दोस्तों gas par bani hui roti और चूल्हे पर बनी हुई रोटी में फ़र्क बहुत होता है। दोस्तों, gas par bani hui roti जो है वो उतनी स्वादिष्ट नहीं होती जितनी चूल्हे पर बनी हुई रोटी स्वादिष्ट होती है। जी हाँ दोस्तों, और रोटी के फूलने की जो वजह है वो होती है कार्बन डाइऑक्साइड। दोस्तों, जब हम उसे आटे में मिलाकर गूंथते हैं तब उसमें प्रोटीन की परत बन जाती है जिसे ग्लूटेन कहा जाता है। ग्लूटेन की खास बात यह होती है कि यह कार्बन डाइऑक्साइड को सोख लेता है। जी हाँ दोस्तों, अगर चूल्हे पर आप रोटी बनाकर खाते हैं तो उससे क्या है कि आपके शरीर के अंदर बीमारियां पैदा नहीं होती, आपके पेट संबंधी बीमारियां नहीं होगी जैसे कि अपच, कब्ज़ आदि। और अगर आप Gas ki roti खाते हैं तो दोस्तों बहुत जल्द ही आपके पेट में ये बीमारियाँ होनी शुरू हो जाती है।
इसके अलावा दोस्तों, Gas ki roti जो है उसकी अपेक्षा Chulhe ki roti बहुत जल्दी पच जाती है, जिस वजह से पेट की बीमारियां होने का भी खतरा नहीं रहता है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।